हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो नया इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन चल रहा है, जो कि चौथी औद्योगिक क्रांति का एक कारण है, ये क्या है। इसको समझने के लिए मेरे पास यहाँ पे लिटिल बिट करके एक किट है, उसके कुछ पुर्जे हैं। तो ये सबसे पहले ये केवल एक यूएसबी से पावर लेने का सोर्स है। तो मैंने इससे जो है एक circuit चलाने के लिए एनर्जी ली और अब मैं मान लीजिए इसमें एक एलईडी जोड़ता हूँ। तो मैंने जैसे ही इस circuit में एलईडी जोड़ी, ये मेरी एलईडी जो है ये चलनी शुरू हो गई। अब इसको, इस एलईडी को कंट्रोल करने के लिए मैं इसमें एक स्विच जोड़ सकता हूँ। तो मेरे पास यहाँ पर एक पुश बटन स्विच है। तो जब मैं इस पुश बटन स्विच को लगाता हूँ तो ये अभी एलईडी ऑन नहीं हुई, पर जब मैं ये दबाता हूँ तब जो है एलईडी चल जाती है। तो ये जो स्विच है, ये जो पुश बटन स्विच है, ये इस circuit को अब कंट्रोल कर रहा है। अब इस circuit में मैं इस पुश बटन स्विच को हटा के एक वेरिएबल रेजिस्टेंस का स्विच लगा देता हूँ, जैसा कि पंखों के रेगुलेटर में मिलता है। तो अभी ये एलईडी नहीं चली, पर जैसे ही मैंने इस स्विच को हिलाया रेगुलेटर की तरह, तो ये जो एलईडी है ये चलनी शुरू हो गई और ये ज़्यादा ब्राइट होती चली जाती है जैसे जैसे मैं इस वेरिएबल रेजिस्टेंस स्विच से इस circuit के रेजिस्टेंस में बदलाव लाता हूँ। तो इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन को समझने के लिए हम ये कह रहे हैं कि ये स्विचेस जो कि हम अभी अपने हाथ से कंट्रोल कर रहे थे, इनको क्या हम किसी और तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स की एक बहुत सरल परिभाषा हम ऐसी समझ सकते हैं कि जब कोई एक circuit दूसरे circuit को कंट्रोल कर रहा है, तो जैसे यहाँ पे मेरे पास एक एलईडी है और इस एलईडी को इस वक्त ये वेरिएबल रेजिस्टेंस जो स्विच है ये कंट्रोल कर रहा है, पर इसको कंट्रोल करने के लिए मेरे को इस जो भी इसका रेगुलेटर है इसके बहुत करीब जाना पड़ता है और मेरे को फिजिकली जो है इसको बदल बदलना पड़ता है। अब मान लीजिए मैं इसको चलाने के लिए इसके बदले, स्विच के बदले यहाँ पर एक और वो लगा देता हूँ, जिस जैसे कि मैं इस स्विच को एक, इस circuit को एक रिमोट कंट्रोल से ऑन कर पाऊँ। तो अब जब मैं ये रिमोट दबाता हूँ तब मेरा स्विच जो है ऑन होता है, मेरा सॉरी जो एलईडी है वो जलती है। तो अभी यहाँ पर एक ये इंफ्रारेड सेंसर लगा हुआ है। ये जो इंफ्रारेड सेंसर है, इस रिमोट से जो इंफ्रारेड बीम्स निकल रही हैं, इन इंफ्रारेड बीम्स को ये जो है ये कैच करता है। तो अब हम इस circuit को इस इंफ्रारेड रिमोट कंट्रोल के साथ चला रहे हैं। तो जो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं वो ये कि पहले हमारे पास एक circuit था, इस इस उदाहरण में हमारे पास ये एलईडी थी और इसको हम अलग-अलग किस्म के स्विचेस से ऑपरेट कर रहे थे। जैसे हमने पहले एक ये पुश बटन स्विच लगाया और पुश बटन स्विच से इस एलईडी को चलाया।
फिर हमने उस, इस स्विच को बदल के एक वेरिएबल रेजिस्टेंस स्विच लगा दिया और उससे इस एलईडी को कंट्रोल किया और अब हम इसको ना ही ना केवल ऑन ऑफ कर, कर सकते हैं, हम इसकी इंटेंसिटी को भी कंट्रोल कर सकते हैं। पर इन दोनों स्विचेस के लिए हमारे को फिजिकली अपने circuit के पास होना था। पर अगर अब मैं इसको, इसके बदले एक यहाँ पे रिमोट कंट्रोल का इंफ्रारेड एक सेंसर लगा देता हूँ तो मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ थोड़ी दूरी से। इसको मैं काफ़ी दूर तक ले जा सकता हूँ अपने आ, पर ये फिर कैमरा में नज़र नहीं आएगा। पर आप समझने वाली बात यह है कि अब एक circuit दूसरे circuit को कंट्रोल कर रहा है, पर इसको अब हम दूरी इसकी बढ़ा सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन की जो बुनियाद है वो है सेंसर्स। तो अब हम अगर इन स्विचेस के बदले यहाँ पर एक सेंसर लगा देते हैं, जैसे कि मेरे पास एक सेंसर है जो कि साउंड का सेंसर है। तो अब मैंने ये साउंड का सेंसर इस, इस circuit में लगाया और इसमें जब मैंने एलईडी लगाई तो इसको चलने के लिए मुझे शांत होना पड़ेगा। तो मैं शांत होऊंगा तो ये एलईडी बंद हो जाएगी और उसके बाद जब मैं कोई आवाज़ करूंगा, जैसे चुटकी बजाऊंगा, तब ये circuit ऑन होगा। तो अब हम कह रहे हैं कि ये जो circuit है, इस एलईडी का circuit है, इसको हम एक साउंड सेंसर से कंट्रोल कर रहे हैं। यही साउंड सेंसर हमारे पास आज के दिन बहुत किस्म के सेंसर हैं। तो मेरे पास एक और सेंसर है, ये लाइट का सेंसर है और मैं अब इस circuit में ये लाइट का सेंसर लगा रहा हूँ। तो अब ये circuit जो है ये रोशनी से कंट्रोल होता है। जैसे इसका सेंसर यहाँ पर ये छोटा वाला जो है ये इसका सेंसर है और अगर मैं इस सेंसर में लाइट पड़नी बंद हो जाती है तो ये जो है एलईडी ये भी बुझ जाती है। और अगर इसमें ज़्यादा लाइट पड़ती है तो एलईडी की इंटेंसिटी जो है वो बढ़ जाती है। मैं इस सेंसर को उल्टा भी कर सकता हूँ कि अभी ये सेंसर ऑन है और जैसे ही इस सेंसर पे लाइट पड़ती है तब circuit जो है, जिस circuit को ये कंट्रोल कर रहा है वो circuit जो है वो ऑफ हो जाता है। तो आप सोच सकते हैं कि जो हमारे पास अलग-अलग किस्म के सेंसर हैं, साउंड का सेंसर, लाइट का सेंसर, ये जो सेंसर्स हैं ये किसी और circuit को कंट्रोल करते हैं और ये बहुत जगह यूज़ होते हैं। जैसे साउंड का सेंसर, कई सारे आजकल टेबल लैंप आते हैं जो कि ताली बजाते हैं तो चलते हैं, तो उस किस्म के यूज़ हो रहा है। या जैसे ये लाइट का सेंसर है, इसको हम उदाहरण के तौर पे स्ट्रीट लाइट्स में यूज़ कर सकते हैं कि अगर हम चाहें कि रात को जब अंधेरा हो तभी ये स्ट्रीट लाइट्स ऑन हो और सुबह अपने आप ऑफ हो जाएं। तो कहने का मतलब है कि जब हम सर्किट्स को सेंसर्स के द्वारा स्वचालित बना रहे हैं, ऑटोमेट कर रहे हैं, तो हम धीरे-धीरे बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन की और रोबोटिक मशीन्स की, जो कि autonomous मशीन्स हैं। autonomous का मतलब है जो कि अपना जो है निर्णय खुद से ले सकती हैं। तो अब हम एक एग्जाम्पल, एक मैं आपको एक रोबोट दिखाता हूँ ये बात समझाने के लिए।